तो आज इस वीडियो में हम लेबिज दिर्म का प्रोब्लम नमर फाइफ करेंगे प्रोब्लम फाइफ क्या है तो यह हमारा प्रोब्लम नमर फाइफ है चलो से शॉल्व करते है गिवन य इसकल नमर फाइफ क्या नोटिस करते है यहां पर y n plus 2 है जैसा कि मैं previous के questions कराया हूं उसमें भी बताया था कि y n plus 2 है तो पहले हमको y को second order तक की derivative करेंगे इस बात को अच्छे से समझ लेना और मुझे उम्मीद है कि यह बात मैं बोल ला हूं तुम सब को खिलिया लोगा प्रिवेस के questions में कराया हूं उसमें भी बोला था कि n plus 2 दिया है question में यहां पर प्रूब करने में तो y जो हमेरा original फंसन है इसको second order तक की derivative तक पहले को second order तक की derivative तक derivative करेंगे यहां direct y के लिए हम अपलाई नहीं कर सकते है ठीक है तो यहां पर हम y निकालते है इसका y1 होगा 10 inverse x का derivative बहुत है 1 upon 1 plus x square ठीक है y2 कितना होगा y2 again differentiating again differentiating okay तो y2 हो जाएगा minus इसको हमेंसे भी लिख सकते हैं 1 plus x square के पाउर minus 1 direct हम cosine triple apply कर लें या फिर normal जो x के पाउर n का derivative वाला फर्मूला होता है को apply कर लें तो नहीं तरके से हम apply कर सकते हैं तो finally हमारा result आएगा हम पर 2x upon 1 plus x square का whole square इसको हम लिख सकते हैं minus 2x upon 1 plus x square इन्टू 1 upon 1 plus x square तो इतना तो हमारा y1 मों जाएगा तो इसको हम लिख लेते हैं इपर minus 2x y1 upon 1 plus x square ठीक है implies that 1 plus x square y2 minus इधर आजाएगा plus हो जाएगा 2xy1 is equal to 0 तो यह हमारा अब apply करेंगे ठीक ना तो चलो लेबनिश थिर्म अप्लाई करते हैं apply Leibnish theorem इंप्लाइब देट यार प्रिवियस की वीडियो एक बार जाके देख लो लेविश तेहरम अप्लाई कर से करते हैं लेविश तेहरम होता क्या है क्यों यूज करते हैं मैं अच्छे से करा चुपा हूं प्रोलम नमर फाइब कर रहा हूं देख लेना जो लोग फ़र्श टाम प्रोलम नमर फाइब करें उसके पहले वाले पीडियो जाकर देको फिर इसको देख रहा तो वाई-एन-प्लस उह हो जाएगा यहांपे यहांपे यहां तक लेमिश कर लिया अब इस पर अप्लाई करते हैं तो प्लस 2 2 y n plus 1 into x plus n into y n into 1 is equal to 0 ठीक है इतना समझवा है अच्छे से अब इसको simplify कर लेते हैं 2 से 2 factorial cancel हो जाएगा implies that 1 plus x is required y n plus 2 plus 2 n x y n plus 1 plus n square y n minus n y n 2 symbol reply हो जाएगा plus 2 x y n plus 1 plus 2 n y n ठीक है is equal to 0 अब देखो 2 n y n minus n y n ठीक है और यहां से common हो जाएगा हमारा 2 x y n plus 1 common हो जाएगा यहां से 2 n x y n plus 1 2 n x y n plus 1 तो हो जाएगा 1 plus x is required y n plus 2 y n plus 2 plus 2 into n plus 1 into x y n plus 1 plus n square y n minus minus plus plus 2 n y n is equal to 0 तो हो जाएगा 1 plus x square y n plus 2 plus 2 n plus 1 x y n plus 1 यहां से n common लेता है n into n plus 1 y n is equal to 0 तो हमें यही प्रूब करना था और साथली हमने प्रूब भी कर लिया ठीक है तो आएगा की question यह से समझ में आया होगा problem number 5 कर रहे हैं ठीक है लेवल देरे देरे बढ़ रहा है आप question करेंगे और लेवनिस्तिरम में एक टाइप और question फूछता है जो कि अभी हम continue करेंगे एक टाइप और करने के बाद y n at 0 ठीक ना तो इस टाइप ए question में है जस्ट अभी एक टाइप दो question और करा लूँ प्लेवल लिस्ट का पूरा वेडियो देरे लेवनिस्तिरम का ठीक है थांक यू सो मुच वाचिंग दिस वीडियो जैहिन